Now return work start, open your copy, page number 1010 तो इस page पे काम करने से पहले हम last page देख लेते हैं कि पहले हमने कौन सा काम किया था Last page पे हमने काम किया था, दिखा था हमने ते, ते के ओपर हमने दो नुक्ते पढ़े थे और हमने return work किया था, page number 8 पे और page number 9 जो था वो हमारा practice page था हमारा और आज हम लोग जो करेंगे page number 1010 तो class हम लोग पहले board पे हम पढ़ चुके हैं, कौन सा हुरूफ है ये, टे, टे के ओपर छोटी सी तो है सबसे पहले हम date mention करेंगे 21st July 2020, pencil फेरिये, लिखिये और रंग भरिये तो आज हम लोग लिखेंगे टे, टे के ओपर छोटी सी तो है, सबसे पहले हम start करेंगे जैसे हम लोग बे लिखते हैं, उसी तरह से हम लिखेंगे टे, टे के ओपर छोटी सी तो है, ठीक है बे की तरह आप बनाएंगे इसको और उपर छोटी सी तो हैं बनाएंगे, सही, आपने इसी तरह से लिखना है जैसे आपको teacher बता रही है आपने B की तरह बनाया और थोड़ सा आप इसको टरन करेंगे यहांसे और छोटी सी तोई बनाएंगे फिर यह हमने D की आदी शकल लिखी है और अब हम लिखेंगे D की पूरी शकल D की पूरी शकल हमने पहले आदी शकल बनाई फिर इसको थोड़ा से उपर ले जाएंगे ठीके और उपर हम छोटी सी तोवें बना देंगे ओकी किलास देखें ज़रा टीचर ने किस तरह से लिखा आप भी सितरह से गौर से देखें और लिखें सितरह ठीके आप नेक्स लाइन पे लिखते हैं बे की आदी शकल बनाई और उपर चोटी सी तोवें लगाई तो हमने यह लिख लिया हमने टे की आदी शकल अभी बेटा आपको चोटी तोवें लिखने नहीं आ रही होगी लेकिन आप भो कोशिश करें आइस तरह से प्रैक्टिस करेंगे तो आपको छोटी तोई भी लिखने आ जाएगी ठीक है आपने इस तरह से बनाया लाइन के साथ आपने ड़च करना है और ये छोटी सी तोई बन गी आपकी ठीक है कॉपी को आपने बिल्कुल क्लीन रखना है खराब नहीं करना आपने और अब हम लिख रहे हैं टे की पूरी शकल टे की आवाद होती है ट ठीक है ये छोटी सी तोई बन गी देखें टीचर ने कितनी सफाई से लिखा है आपने पेज नमबर टैन पूरा कम्प्लीट करना है आइसा इसा करेंगे जल्दी नहीं है आप आइसा सा करेंगे तो अच्छा सा काम हो जाएगा ठीक है ओके ये पूरा पेज आपने कम्प्लीट करना है